कई बर हम सोचते हैं कि अगर हम अपने घर की जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाए तो जीवन में जल्दी प्रगती कर लेंगी लेकिन ऐसा नहीं होता है हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे जीवन में घर और परिवार की क्या एहमियत है आज की कहानी इसी सीख पर आधारी थे ये कहानी बाप बेटे की है एक बार एक वेक्ती अपने बेटे के साथ पतंग उचसब में गया था उच सब में लोग रंग बिरंगी पतंग उड़ा रहे थे ये देख उस विक्ती का बेटा बेहद खुस हो गया उसका मन भी पतंग उड़ाने को करने लगा वो अपने पिता से कहां पापा मैं भी पतंग उड़ाना चाहता हूँ मुझे भी पतंग खड़ीद दीजिये बेटे की इच्छा जान उसका पिता दुकान में गया और पतंग और डोरी खड़ीद लाया उसका बेटा पतंग देख बहत खुस हो गया उसका बेटा कुछ देर तक पतंग उड़ाता रहा उसकी पतंग बहुत उची उर रही थी लेकिन वो इससे खुस नहीं था वो चाहता था कि उसकी पतंग और उची उरे उसने अपने पिता से कहा पापा ऐसा लग रहा है कि इस दोर की वज़ा पतंग जादा उची नहीं उर पा रही है अगर मैं इसकी दोर काट दू तो ये पतंग अजाद होकर और उची उरने लगेगी बच्चे ने अपने पिता से जिद की कि वो उसकी पतंग की दोर काट दे पिता ने उसकी बात मानी और पतंग की दोर काट दी दोर काटते ही पतंग और उची उरने लगी ये देख बच्चा बेहत खुस हुआ लेकिन कुछ देर तक तो पतंग ऊची उरी लेकिन फिर वो एक मकान की छट पर जा गिरी ये देख बच्चा हैरान हो गया क्योंकि पतंग की डोर काटने के बाद भी वो नीचे गिर गई थी उसने अपने पिता से पूछा पापा ये क्या हुआ पतंग नीचे क्यों गिर गई इसे तो आसमान में और उचा जाना था तब उसके पिता ने उसे समझाया कि अगर तुम्हें ये लग रहा था कि डोर पतंग को उचा उड़ने से रोक रही थी तो ऐसा नहीं था डोर पतंग का सहारा दे रही थी हवा की गती अनुसार डोर खीच कर या उसे ढील दे कर पतंग को उचा उरने में मदद मिल रही थी लेकिन जब डोरी को काट दिया गया तब पतंग को मदद मिलनी बंद हो गई इससे पतंग नीचे गिर परी की एक ऐसा ही जीवन में भी होता है जब व्यक्ति जीवन की उचाईों पर पहुँच जाता है तब उसे लगता है कि उसका परीबार उसे डोरी की तरह पकड़े हुए है और उसे सफलता की उचाईों पर पहुँचने से रोक रहे है लेकिन हम ये कैसे भूल जाते है कि हमारा परिवार ही है जो हमें उचाईों पर ले जाता है परिवार दोरा दिया जाने वाला नाइतिक बल ही हमें सफलता दिलाता है यो सुन उस बच्चे को उसकी गलती समझाई पडिवार ही है जो हमें जीवन में आगे बरने में मदद करता है हमारा पडिवार ही हमें प्रेरीत करता है